अक्सर हम लोग शिकायत करते हैं इंडियन मूवीज में नई स्टोरी क्यों नहीं बनाते, वही पुराना हीरो हीरोइन का फॉर्मूला कितनी बार और कब तक चलेगा। सबसे बेस्ट है अपने रिलीजन की हिस्ट्री उठा लो, इतना कुछ बताने के लिए मिल जाएगा कि कम से कम सौ साल सिनेमा आराम से निकल जाएगा। कार्तिकेय टू याद है, भगवान श्री कृष्ण के साथ जोड़कर क्या जबरदस्त स्मॉल बजट लेकिन खतरनाक कंटेंट वाली फिल्म बनाई थी, मजा आ गया था। और इसी रास्ते पर कदम बढ़ाया है एक नई पैन इंडिया फिल्म ने, जिसके तो नाम में ही हनुमान जी बैठे हैं, तो सिनेमा की लंका में आग लगने की हंड्रेड परसेंट गारंटी है। एक तीन मिनट का trailer कैसे पिछले तीन सालों की सारी शिकायतें दूर कर सकता है। आपको सुनकर शायद यकीन भी नहीं होगा, ये trailer नहीं वैक्सीन बनकर आया है सिनेमा के कोरोना के लिए। आदि पुरुष आई तो सबका दिमाग हिल गया, इतना लंबा चौड़ा बजट लेकिन वीएफएक्स और कंटेंट एकदम घटिया थर्ड क्लास। और hanuman का बजट सिर्फ पंद्रह बीस करोड़ है, लेकिन विजुअल इफेक्ट्स ऐसे जैसे मानो कोई दो सौ तीन सौ करोड़ वाली महंगी फिल्म देख रहे हो। ऐसे सीन्स तो शायद ही आज तक किसी दूसरी इंडियन फिल्म में देखे होंगे हमने, और थिएटर की बड़ी स्क्रीन पे देखकर तो एक्सपीरियंस ही अलग आएगा। इसीलिए बोलती हूँ मैं, अच्छी फिल्म बनाने के लिए बजट नहीं आइडिया चाहिए होता है, क्रिएटिविटी पावर जिंदाबाद है सर। ऐसे ही एक फिल्म आई थी राम सेतु, याद होगा सबको, उसका कंटेंट भी भगवान श्री राम और हनुमान जी के इर्द गिर्द बुना गया था, लेकिन फाइनल रिजल्ट वहां भी एवरेज टाइप का निकला। फिल्म ने अक्षय कुमार की हीरोगिरी दिखाने के चक्कर में अपने राम hanuman की हिस्ट्री को टोटल इग्नोर मार दिया। बट दोस्त, hanuman का तो trailer ही शुरू हुआ अपने भगवान hanuman की हिस्ट्री के साथ। पहली बार किसी ने अंजनाद्री हिल्स का जिक्र किया है अपनी कहानी में। काफी लोग शायद पहली बार इस शब्द को सुन रहे होंगे और इसीलिए जरूरत है इंडियन सिनेमा को hanuman जैसी फिल्में और ज्यादा बनाने की। अंजनाद्री हिल्स माने हनुमान जी का बर्थ प्लेस और इसका डायरेक्ट रेफरेंस trailer में डालना फिल्म मेकर्स का कॉन्फिडेंस बताता है अपनी फिल्म के ऊपर। बाकी लोग फिल्मों में बचते हैं अपनी कहानी को रियल हिस्ट्री के साथ जोड़ने से, उसको फिक्शनल बता के बेचना पसंद करते हैं ताकि बाद में कंट्रोवर्सी ना हो। लेकिन hanuman के मेकर्स रियल लाइफ हिस्ट्री को अपनी फिल्म में इस्तेमाल करके बताना चाहते हैं कि उन्होंने कितना रिसर्च किया है अपनी फिल्म के सब्जेक्ट पे। और ऐसा भी नहीं कि फिल्म टोटली पुराने जमाने में सेट है, बल्कि इसके ठीक उल्टा ये मॉडर्न विलन वाला कॉन्सेप्ट डाल के टेक्नोलॉजी का जबरदस्त मिक्सचर किया है। कलयुग में कैसे ये साइंस और टेक्नोलॉजी ही हमारी सबसे बड़ी दुश्मन बनने वाली है, फिल्म का विलन उसी कॉन्सेप्ट पे क्रिएट किया गया है। लेकिन मेरा सबसे फेवरेट पार्ट है trailer की एंडिंग, जहां पे हनुमान जी की छोटी सी झलक हमारे सामने आई है। वहां तो लिटरली रोंगटे खड़े हो गए। मैं तो अभी से सोचकर एक्साइटेड हूँ कि फिल्म में इनका इस्तेमाल किस तरीके से किया जाएगा और इस लेवल के वीएफएक्स के साथ लिटरली पूरा इंडियन सिनेमा बदल सकता है। कुछ लोगों को शिकायत हो सकती है फिल्म की लीड कास्टिंग से, हीरो आपके हिसाब से hanuman के लिए सूट नहीं कर रहा होगा, है ना? खा गए ना धोखा बॉस, ये बंदा हनुमान जी का अवतार नहीं लेगा, बल्कि हनुमान जी इसके थ्रू कहानी में एंट्री मारेंगे, जैसा कुछ कार्तिकेय टू में हुआ था। अगर किसी को डायरेक्टर Prasanth Varma की पावर पे शक है ना, तो बॉस सिर्फ दो मूवीज बताती हूँ मैं आपको, आज ही देख डालना। एक तो ओ है जो hindi डबिंग में भी मिल जाएगी, वादा है मेरा ऐसा दिमाग घुमाने वाला सस्पेंस सिनेमा तुमने आज तक नहीं देखा होगा। और दूसरी फिल्म है ज़ॉम्बी रेड्डी, ये तो यूट्यूब पे भी एकदम फ्री में देख सकते हो आप, वो भी hindi में। यहाँ भी एक माइथोलॉजी हिस्ट्री वाला एंगल है फिल्म में। वैसे trailer का सबसे बड़ा सरप्राइज तो ये है कि hanuman सिर्फ एक सिंगल फिल्म नहीं होने वाली है, बल्कि एक पूरा यूनिवर्स तैयार किया गया है भारत के इतिहास को दिखाने के लिए, जिसमें कई सारे देवी देवता की हिस्ट्री को फ्यूचर में एक्सप्लोर किया जाएगा। trailer में भी अगर नोटिस किया आपने तो hanuman की प्रोटेक्टर माँ दुर्गा को दिखाया है, जिनका रियल अवतार हमेशा थिएटर में दिखाया जाएगा।
अगर सच में Prasanth Varma कुछ ऐसा करने का सोच रहे हैं तो भैया छोड़ो ये K G F universe, spy universe, cop universe. Hanuman universe सबसे ज़्यादा अंडररेटेड लेकिन इंपॉर्टेंट साबित हो सकता है इंडियन सिनेमा के फ्यूचर के लिए। लिटरली पब्लिक का टेस्ट बदल जाएगा फिल्मों में। आप बताओ, छोटा पैकेट बड़ा धमाका या फिर नाम बड़े दर्शन छोटे, कौन सी लाइन फिट बैठेगी इस trailer पे? बोलो बोलो। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको Instagram पर भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.